जैसे हमने इंडिया का का हुआ कि आप ऐसे ब्रजील देख लेते हैं प्रीडियस वीडियो में बात किया था कि ब्रजील में यहां पे कहीं से क्या पास होता है यहां से इक्विएटर पास होता है मतलब 0 डिगरी अब ब्रजील का जो start है वो 0 डिगरी के उपर से मतलब North Hemisphere स से होता है और वह खतम कौन से हिमश्पिर होता है धेखू यहां पर साउंद है तो हम इसके लाटिटव 2021 बसकी ब्रशेल का कहा है फ़ाइव डिख्रीव 2 ऐटिवेव classrooms कहा से होता है देखू यहां पर लेते ते ऊक्युदák start कहां से है तो Brazil कहा है यहां से start होगा 5 degree 15 minutes north north क्योंकि वह equator की उपर है और Brazil कहां तक है total तो Brazil total देखने को मिलेगा नीचे southern hemisphere में equator क्रोस करते वे यहां पर नीचे आएगा और वो है 33 degree 45 minutes south तक तो ठीक है start कहां से होगा 5 degree 15 minute north और खतम कहा पर होगा 33 degree 45 minutes south यह था इसका latitude वैसे इसका longitude भी होगा इसका latitude कहा पर था 5 degree 45 minutes north और खतम कहा पर होगा 33 degree यह 15 minutes होगा 5 degree 15 minutes north देखो स्टार्ट कहा से होता है 5 degree 15 minutes north और खतम कहा पर होगा 33 degree 45 minutes south south क्योंकि equator के बाद वो कौन सा hemisphere में आ गया है southern hemisphere में इसरे हम आपर कहा लिखते हैं तो latitude start कहां से 5 degree 15 minutes north खतम कहा पर 33 degree 45 minutes south यह था इसका latitude अगर हम ब्रजील का longitude देखें तो तो देखो यहाँ पर था 0 degree अब ब्रजील जो है वो eastern hemisphere में है यहाँ फिर western hemisphere में है वो है western hemisphere तो यह है 0 अब यहाँ से 1,2,3,4,5,6 ऐसे सारे degree आएंगे पर ब्रजील की से शुरू होता है ब्रजील शुरू होता है और देखो यहाँ पर और यह है 34 degree 47 minute west तो शुरू कहां से होता है 34 degree 47 minute west और खतम होता है 73 degree 48 minute west अब याद करने बहुत प्रॉबलम हो रहा होगा तो उसे पहले याद कर लेते हैं देखो ब्रजील जो है उसकी शुरूआत कौन से degree पर कौन से latitude से है 5 degree 40 और स्वाइफ डिगरी 15 minutes 5 degree 15 minutes नॉर्थ और वो यहाँ पर कहा तक आएगा कौन से latitude तक आएगा वो वो आता है 33 degree 45 minutes south याद कैसे करना देखो 5 15 5 degree 15 तो यह 15 है 15 3,000 कितना होता है 45 तो यह तो याद हो जाएगा न कि 5 15 15 3,000 45 यह वाला हो गया यहाँ पर है 33 यह लाटीट कौन सा 33 यहाँ से जो longitude की शुरूँ आता है यह 33 प्लस 1 क्या जाएगा 34 degree और इसका minute कितना आएगा 47 minute west 47 minute west देखो तो यह था 45 45 फ्लस 2 47 यह कैसे आद रगना है 15 15 3,000 45 यह 33 33 के बाद यहाँ पर क्या जाएगा 34 यह 45 यहाँ पर क्या आएगा 47 और यहाँ पर यह कहा तक आता है इसका extent यहाँ पर यह आ जाएगा 73 degree 48 minute ठीक है तो यह 47 और यह 48 अब यहाँ पर यह पर देखो ब्रजील का start कितना था यहाँ पर 5 degree 15 minutes north ठीक है यहाँ था क्योंकि कहाँ पर आएगा 5 33 यहाँ पर आएगा 33 degree 45 minutes south तो यह 15 का क्या हो गया 45 45 45 plus 2 47 तो यह जो इसका longitude है यहाँ पर 33 था longitude की शुरुआत क्या है 30 तरीके बाद 34 minute 47 40 34 degree 47 minute west ठीक है यह रहा यह 47 का क्या हो जाएगा यहाँ पर 48 यह देखो यह रहा तो यहाँ पर क्या हो गया 73 degree 48 minute west अब अगर इनको sum up करो पूरा देखो 5 15 5 degree 15 minutes north यह 15 का यहाँ पर क्या हो जाएगा 15 का हो जाएगा 45 5 फिचा क्या लिखना है यहाँ पर 33 यह याद रखना पुड़ेगा 33 degree 45 minute west 33 का यहाँ पर क्या हो जाएगा ठोसिनी को आधे का यहां पर का ओजाएका थर्टिंटी और कॉंसे डिघ्री याद झालए करद है और यहां पर क्या है यहां पर मैं और फीट nivel को तोज African ओप इंग्र यहां पर देख लेते मैप में एक बार देखो है न तो यह जिरो डिगरी शुरुवात उसके उपर से तो नौर्थ है में इस वह से तो यह फाइफ डिगरी 15 से खतम का पर यह है थर्टी पर खतम होता है कि नहीं वह अलमुस्ट यहां पर खतम हो रहा है तो वह कितना है थर्टी त्री डिगरी 45 मिनिट्स और साउत आएगा यहां पर से शुरुवात किस पर आएगी देखो 35 पर एग्जेक्टली नहीं है उसके थोड़े से पहले ही है वह तो कितना आएगा 33 डिगरी 45 34 आएगा यहां 35 थोड़ा सा पर 34 डिगरी 47 मिनिट वेस्ट और खतम कहां पर होगा 73 डिगरी 48 मिनिट वेस्ट पर ठीक है तो यह था ब्रजील का लॉंगिट्यूड और लाटिट्यूड नहीं एक्स्टेंट